अस्सलाम वालेकुम जी। सो ये sketch हम लोग Illustrator में इसको रिफ़ाइन करेंगे और इसको वेक्टराइज़ करेंगे, vector में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे जैसा कि हम ब्रशेज़ को ऑलरेडी देख चुके हैं, सीख चुके हैं, तो हम ब्रशेज़ का ही इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे एक ब्रश की प्रॉपर्टी है, मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ और इसकी जो एक्यूरेसी है उसको मैं स्मूथ कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको कहते हैं जी कीप सेलेक्टेड, इसको मैं ओके कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसका स्ट्रोक ऑन कर लेता हूँ और स्ट्रोक में हम इसको कोई ऐसा कलर असाइन कर देते हैं जो कि ज़्यादा विजिबल हो। सो यहाँ से कोई कलर असाइन करते हैं, लेयर्स पैनल में जाते हैं और एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, इसका नाम रख लेते हैं जी vector logo, और इसी की मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ और इसके बाद अब मैं इसको स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो अगर मैं लेयर्स को ओपन करूँ और मैं यहाँ पे कोई भी लाइन ड्रॉ करता हूँ तो वो इस सेक्शन के अंदर उसको ऐड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको थोड़ा सा sketch करते हैं। अब जैसा कि हमारा जो sketch है उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, ज़्यादा स्मूथ लाइंस ही हमें नज़र आ रही हैं। सो स्मूथ लाइंस के लिए बेहतर है कि हम इसको स्मूथ कर लें। तो मैक्सिमम पे करके देखते हैं हमारे पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। अगर तो रिजल्ट्स बेहतर हुए तो हम इसी के साथ जाएंगे, अदरवाइज़ उसकी स्मूथनेस को थोड़ा सा कम कर लेंगे। ठीक है जी, ये तो थोड़ा सा हमने इसको इलस्ट्रेट किया है। लेयर्स में जाके इसको ऑफ करके देखते हैं कि how it looks. इसको मज़ीद रिफ़ाइन कर लेते हैं। ठीक है जी, मैं दोबारा इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसको हम कोशिश करेंगे कुछ सिमिलर लीफ में कन्वर्ट करें, because इसकी अगर आप यहाँ पे विड्थ देखें तो ये ज़्यादा है और यहाँ पे विड्थ इसकी कम है। तो कोशिश करेंगे that both looks somehow similar. ठीक है, तो मैं दोबारा से ब्रश टूल लेता हूँ और यहाँ से इसकी विड्थ इंक्रीज़ करते हैं थोड़ी सी, ठीक है, और थोड़ी सी मज़ीद इंक्रीज़ करके देखते हैं। अच्छा, ब्रश यूज़ करने का ये जो इसको मैं एडिट कर रहा हूँ इसके पाथ को, इसका बेहतर तरीका ये होता है कि आप पाथ से स्टार्ट करें और पाथ पे ही एंड करें। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ, ये पाथ से स्टार्ट करूँ और जहाँ तक मुझे इसको एक्सटेंड करना है और उसके बाद मैं पाथ पे आके ही इसको एंड करूँ। ठीक है, तो ये इसका बेहतर तरीका है किसी भी पाथ को एडिट करने का। So now it looks better. तो अगर हम इसको देखें और इसको देखें, ये जो लीफ के इनसाइड आपको पार्ट्स नज़र आ रहे हैं, सो ये कुछ बेहतर बन गया है, लेकिन इसमें जो आ, ये बहुत स्ट्रेट लाइन यहाँ पे नज़र आ रही है, तो कोशिश करेंगे इसको भी थोड़ा सा आ, राउंडेड, इस लाइन को थोड़ा सा राउंड कर लेते हैं यहाँ से भी, ठीक है। इसके बाद हम कोशिश करेंगे ये जो इनकम्प्लीट लाइंस है इसको कंप्लीट कर लेते हैं ताकि हम इनको शेप्स में कन्वर्ट कर सकें। तो मैं इस पार्ट को सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं यहाँ से। ठीक है जी, यहाँ पे हमारे पास एक वेरिएंट बन चुका है, इसको मैं साइड पे ले जाता हूँ और हम दोबारा से अपने sketch को ऑन करते हैं और एक और वेरिएंट क्रिएट करके देखते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ से ब्रश टूल लेते हैं और लेट्स सी कि हमारा नेक्स्ट वेरिएंट कैसा नज़र आता है। जी, तो कुछ एक्सपेरिमेंट्स के बाद ये हमारे पास एक sketch रिफ़ाइन हुआ है और इसको अगर आप मज़ीद रिफ़ाइन करना चाहते हैं इसको आप मज़ीद भी रिफ़ाइन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्मूथ करना पड़ेगा इसको, और इसके अलावा जी आप इसको मज़ीद भी स्मूथ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास एक we are considering this as a final logo. बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप कोई logo design करते हैं उसमें जितने मर्जी कंपोनेंट्स हैं आप कोशिश करें कि उसको ब्लैक एंड वाइट में ही डिज़ाइन करें, तो उसके बाद आप उसको डिफरेंट कलर्स असाइन कर सकते हैं। So first important thing is आप उसको आउटलाइन कर लिया, आप उसको ब्लैक एंड वाइट में देखें वो ब्लैक एंड वाइट में कैसा नज़र आता है। अगर वो ब्लैक एंड वाइट में उसके एस्थेटिक्स ठीक हैं, उसकी शेप्स ठीक हैं, आपका कॉन्सेप्ट डिलीवर हो रहा है उस logo के थ्रू, तो देन इट इज़ गुड। उसके बाद आप उसमें मज़ीद कलर्स ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको आउटलाइन से फिल में कन्वर्ट करते हैं तो इसकी शेप कुछ इस तरह से नज़र आ रही है। So we are done with initial concept. इसके बाद हम इसके मल्टीपल वेरिएंट्स बनाएंगे और ये देखते हैं कि रिस्पॉन्सिव logos क्या होते हैं, इसके रिस्पॉन्सिव वेरिएंट्स भी बनाएंगे और उसके बाद उसको कन्वर्ट करेंगे, उसको सेव करेंगे for to use it on the websites, on social media post, on marketing materials. इसके अलावा मॉकअप्स के ऊपर भी हम इसको इस्तेमाल करेंगे। See you in the next lesson. Thank you so much.